Hello friend, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल mishra पे। दोस्तों आज हम आप सभी को बताने जा रहे हैं bihar panchayat chunav का रास्ता लगभग साफ हो चुका है और कभी भी panchayat chunav का जो डेट है वो अनाउंस हो सकता है। दोस्तों तो आज हम इसके बारे में आपको पूर्ण जानकारी देंगे, तो आप सभी इस वीडियो पे बने रहें और आपको बताएंगे कि bihar panchayat chunav कब तक डेट निकलेगा और उसका चुनाव जो है कब तक हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी हम इस तरह का वीडियो लेके आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन जा सकें और आप उस वीडियो का लाभ ले सकें। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ईवीएम से चुनाव पर राज्य और भारत निर्वाचन आयोग में सकारात्मक वार्ता। बिहार में panchayat chunav को लेकर रास्ता साफ होता नजर आ रहा है। राज्य निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग के बीच नई दिल्ली में भारत निर्वाचन आयोग मुख्यालय परिसर में बुधवार को उच्च स्तरीय बैठक हुई। इसमें दोनों आयोगों के अधिकारियों के बीच सकारात्मक बातचीत हुई। दोनों आयोग के बीच इस बात पर सहमति बनी कि ईवीएम से चुनाव हो और आपसी गतिरोध भी समाप्त हो जाए। दोनों आयोगों के अधिकारियों के बीच 11 बजे से वार्ता का दौर शुरू हुआ, जो करीब दो घंटे से अधिक समय तक जारी रहा। बैठक के बाद राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव जोगेंद्र राम ने बताया कि बिहार में panchayat chunav को लेकर सकारात्मक बातचीत हुई। चुनाव में मल्टी पोस्ट ईवीएम के इस्तेमाल को लेकर बातचीत हुई और नए पहलुओं पर भी विचार किया गया। कहा कि दोनों आयोगों के बीच जारी गतिरोध समाप्त करने पर भी सहमति बनी है। वार्ता होने के बाद से दोस्तों निर्णय लिया गया है कि ईवीएम को लेकर दोनों आयोगों के बीच सहमति बनी हुई है। उसमें बिहार में panchayat chunav सिंगल पोस्ट ईवीएम से होगा। सिंगल पोस्ट ईवीएम जो दोस्तों होता है, जो विधानसभा और लोकसभा का चुनाव जिस ईवीएम से हुआ है उसको सिंगल पोस्ट ईवीएम कहा जाता है। लेकिन बिहार सरकार ने कहा था कि हम मल्टी पोस्ट ईवीएम से चुनाव कराएंगे। तो मल्टी पोस्ट ईवीएम से ये फ़ायदा होगा दोस्तों, क्योंकि एक ही ईवीएम से छः पोस्टों का चुनाव हो जाएगा। लेकिन सिंगल पोस्ट ईवीएम से दोस्तों ये फ़ायदा होगा कि सिंगल पोस्ट ईवीएम से चुनाव कराने के लिए छः पोस्ट है तो छः ईवीएम की ज़रूरत पड़ेगी। अब दोस्तों सिंगल पोस्ट ईवीएम से चुनाव होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा ईवीएम की आवश्यकता पड़ेगी, तो बिहार राज्य दूसरे राज्यों से ईवीएम मंगाएगी और उससे सिंगल पोस्ट ईवीएम से ही चुनाव हो पाएगा, क्योंकि मल्टी पोस्ट ईवीएम का जो निर्माण करने वाली कंपनी है वो निर्माण करने में समय पे असमर्थ है, जिसके चलते फैसला लिया गया है कि सिंगल पोस्ट ईवीएम से ही चुनाव होगा।
अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, बिहार में पंचायत आम चुनाव सिंगल पोस्ट ईवीएम से होगा। इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग के बीच गुरुवार को दूसरे दिन की बैठक में सहमति बन गई है। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव जोगेंद्र राम ने देर शाम तक नई दिल्ली स्थित भारत निर्वाचन आयोग परिसर में आयोजित बैठक के बाद ईवीएम से चुनाव कराए जाने को लेकर दोनों आयोगों के बीच सहमति कायम होने की जानकारी दी। आयोग के सचिव श्रीराम ने कहा कि भारत निर्वाचन आयोग ने सिंगल पोस्ट ईवीएम की उपलब्धता को लेकर सहमति देने का निर्णय लिया है। बैठक से लौटकर वे पूरी जानकारी राज्य निर्वाचन आयोग के समक्ष रखेंगे। इसके बाद राज्य निर्वाचन आयोग panchayat chunav में ईवीएम की आवश्यकता का आकलन करेगा। राज्य में सिंगल पोस्ट ईवीएम की उपलब्धता दूसरे राज्यों से आवश्यकता के अनुसार ईवीएम मंगाए जाने सहित अन्य पहलुओं पर विचार कर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने बताया कि panchayat chunav के तहत छह पदों के लिए चुनाव होना है। मतदान केंद्र से छह गुना अधिक ईवीएम की होगी जरूरत। राज्य में panchayat chunav कराने को लेकर प्रत्येक मतदान केंद्र पर छह गुना कंट्रोल यूनिट और बैलेट बॉक्स की जरूरत होगी। इसका आकलन कर राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा भारत निर्वाचन आयोग से आपूर्ति किए जाने को लेकर मदद ली जाएगी। बैठक में भारत निर्वाचन आयोग के ईवीएम से जुड़े तकनीकी अधिकारी, इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के विशेषज्ञ भी शामिल हुए। तो दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि panchayat chunav का जो डेट है कभी भी जारी हो सकता है और इसमें जो ईवीएम का कमी का हवाला जो दिया जा रहा था, जिसके चलते इतना दिन तक panchayat chunav टला हुआ है, वो सारी समस्या का समाधान हो चुका है। अब मल्टी पोस्ट ईवीएम से न होकर सिंगल पोस्ट ईवीएम से ही चुनाव होगा। तो यहाँ पे सारी रास्ता साफ हो चुका है। अब डेट का अनाउंस कभी भी हो सकता है। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक comment करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर जरूर करें, क्योंकि बहुत से लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि आखिर panchayat chunav कब से होने वाले हैं। उन लोगों को भी जानकारी ये मिल जाए कि अब जो चुनाव होगा मल्टीपल ईवीएम से ना होकर सिंगल ईवीएम से चुनाव होगा और उसका डेट भी बहुत जल्द निकलने वाला है। इस वीडियो को आप लोग अपने फ्रेंड अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करें। थैंक्स।